स्टूडेंट्स, आप पढ़ रहे थे अध्याय दो, बचपन, जिसकी लेखिका है कृष्णा सोबती। अभी तक आपने इस अध्याय के बारे में पढ़ा कि लेखिका ने अपने बचपन के बारे में बताया है। उन्होंने बोला कि पहले घरों में ग्रामोफोन होते थे, यही लोगों के मनोरंजन का साधन होते थे, लेकिन आजकल उनकी जगह रेडियो और टेलीविज़न के साथ साथ अनेक अलग चीज़ों ने ले ली है। उनके समय खाने में कुल्फ़ी होती थी, जो आज आइसक्रीम के नाम से जानी जाती है। पहले कचौड़ी समोसा होता था, जो आज पैटीज खाने का ज़माना है। पहले शहतूत खसखस के शरबत होते थे, लेकिन आज कोक पेप्सी ने जगह ले ली है। अब हम पढ़ते हैं इसका अंतिम भाग। अंतिम भाग की शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। आंख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की। मैं खींची कि मुझ पर यह क्यों दोहराया जा रहा है, पर शेर बुरा न लगा। जब वह चाय पीकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हो गई। कई बार अपने को देखा, ऐनक उतारी, फिर पहनी, फिर उतारी, देखती रही देखती रही। सूरत बनी लंगूर की, नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ हाँ। मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा। कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजाकिया भी। अब यहाँ पर कृष्णा सोबती जी बोल रही हैं कि जब उनकी आंखों की रोशनी कम होने लग गई थी तो डॉक्टर ने उन्हें चश्मा पहनने को बोला और चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें लंगूर कहकर चिढ़ाने लगे। यह सब उन्हें बहुत बुरा लगता था, क्योंकि उस समय चश्मा लगाना बहुत बुरा माना जाता था। लेकिन जब उन्होंने टोपी भी, उस वक्त वो शिमला में रहती थी और वहाँ हिमाचली टोपियाँ जो होती हैं वो बहुत प्रसिद्ध होती है, तो उस टोपी को जब अपने सर पे रखा तो उन्हें थोड़ा मजाकिया जैसा भी लगा और उन्हें यह देखकर कुछ अच्छा भी महसूस हुआ। तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुल मिल गया है चश्मा। जब कभी उतरा हुआ होता है तो चेहरा खाली खाली लगने लगता है। याद आ गया वह टोपा, खाली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत। हाँ, इन दिनों शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जमा कर ली हैं। कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सहज सुभीते वाली हिमाचली टोपियाँ। तो यहाँ पे कृष्णा सोबती जी कह रही हैं कि पहले पहले उन्हें चश्मा पहनना कुछ अजीब सा लगा, लेकिन बाद में उन्हें वह उसके बिना वह रह नहीं पाती थी। अब हम पाठ को आज यहीं पर समाप्त करते हैं। अब इस पाठ से संबंधित पिछले वीडियो में मैंने आपको कुछ गृह कार्य में अति लघु उत्तरीय प्रश्न दिए थे, उनके उत्तर आप आज अपनी कॉपियों से जांचेंगे।